हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास दस के गणित का सबसे इम्पोर्टेंट सवाल देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये सवाल आपके पिछले साल के बोर्ड के एग्ज़ाम में कई बार रिपीट हो चुका है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये प्रश्न जो है आपके 2023, 2022 और 2019 में ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, आप सभी को उन्हीं प्रश्नों को केवल हल करा रहे हैं जो आपके 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए एक प्रकार का वायरल प्रश्न है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में अपने नंबरों को फिक्स कर सकें। फ्रेंड्स देखिए, ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में जब भी आएगा ये चार नंबर या इसके अलावा छः नंबर का ही आएगा, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने सवाल क्या है और इसको कैसे आपको बोर्ड के एग्जाम में हल करना है। देखिए सवाल है कि यदि एक विद्यार्थी के प्राप्तांक का समांतर माध्य दिया है कितना, पच्चीस है, तो यहाँ पे एफ का मान आपको ज्ञात करना है। आपका सवाल है कि प्राप्तांक है यानी कि वर्ग अंतराल है जीरो से लेकर दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास वर्ग अंतराल दिया है। इसके अलावा बारंबारता दिया है छः, स्मॉल एफ छः, दस और पाँच। तो इस सवाल को आपको बोर्ड के एग्जाम में कैसे लगाना है तो ध्यान दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, जब बोर्ड के एग्जाम में लगाएंगे तो पहले आप क्या कीजिएगा, इसके प्राप्तांक को जैसे यहाँ पे जो वर्ग अंतराल दिया इसे लिखिएगा, फिर इसके बाद इसके बारंबारता को यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है। देखिए बारंबारता कितना दिया पर लिख लीजिए, छः दिया है तो छः लिखिए, स्मॉल एफ दिया है तो स्मॉल एफ छः दस पंद्रह, जिस क्रम में वैसे लिख लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको एक दो स्टेप जैसे पता होना चाहिए कि पहले इसका मध्यमान ज्ञात करना रहता है। मध्यमान का मतलब होता है यक्स का मान ज्ञात करें। यक्स का मतलब होता है कि L one plus L two बटा के दो ज्ञात करेंगे, ठीक है। इसका मतलब एल वन एल टू क्या होता है, तो देखिए ये पहला जो मान होता है वर्ग अंतराल में एल वन होता है, दूसरा मान जो होता है एल टू, मतलब निम्न सीमा पहला होता है, दूसरा उच्च सीमा होता है। समझ में आ गया। अब देखिए इसके बाद आपको क्या करना है, इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा कि एक इस तरह खींच लीजिएगा। देखिए बारंबारता क्या होता है, ये स्मॉल एफ का मान होता है। क्या होता है, स्मॉल एफ का ना, बारंबारता को स्मॉल एफ से दिखाते हैं। अगला देखिए क्या करना रहता है, एक समांतर माध्यम है कि एफ गुणे एक्स ज्ञात करना रहता है। क्या ज्ञात करना रहता है, एफ गुणे एक्स ज्ञात कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए एफ गुणे एक्स कैसे ज्ञात करेंगे और इस सवाल को आपको कैसे बोर्ड के एग्जाम में हल करना है, बस स्टेप बाय स्टेप आप देखते चले जाइए, ठीक है। पहले इसमें मध्यमान ज्ञात करते हैं। देखिए मध्यमान क्या होता है, L one plus L two, मतलब एल वन जीरो प्लस एक निकाल के दिखा दे, जीरो प्लस दस बटा के दो कीजिए कितना हो जाएगा, दस बटा के दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा ना। इसी प्रकार से दस और बीस को जोड़िएगा, दो का भाग दे लीजिएगा। चलिए आपको बता देते हैं, देखिए दस प्लस बीस बटा के दो कीजिएगा कितना हो जाएगा, तीस बटा के दो कितना हो जाएगा, पंद्रह होगा, ठीक है। इसी प्रकार से बीस प्लस तीस कीजिएगा बटा के दो कर लीजिएगा कितना हो जाएगा, पचास, और पचास बटा के दो आधा करेंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार तीस और चालीस को जोड़ लीजिएगा, तीस प्लस चालीस और बटा के दो, ठीक है, तो सत्तर होगा और बटा के दो भाग देंगे कितना होगा, पैंतीस, ठीक है। इसी प्रकार चालीस और पचास को जोड़िएगा और इसमें क्या कीजिएगा, दो से भाग दे लीजिएगा, तो नब्बे बटा के कितना होगा दो, इसका क्या हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से मध्यमान ज्ञात कर लेंगे। मध्यमान ज्ञात करने के बाद आपको अगला स्टेप में यफ गुणे एक्स ज्ञात करना है। देखिए यफ का मान छः है और यक्स का मान पाँच, यानी छः गुणे पाँच कीजिएगा, छः गुणे पाँच कितना हो जाएगा, छः पचे तीस। इसी तरह यफ का गुणा किसमें करेंगे आप, पंद्रह में कीजिएगा, तो कितना हो जाएगा, पंद्रह एफ हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से समझिए, ठीक है। छः का गुणा पच्चीस में करेंगे, छः गुणे पच्चीस कितना हो जाएगा, पच्चीस छः का डेढ़ सौ, ठीक है। फिर इसके बाद दस का गुणा किसमें करना है, पैंतीस में, तो दस का गुणा जब पैंतीस में करेंगे कितना हो जाएगा, यहाँ गुणा करना है ना, ठीक है, दस गुणा होता है तीन सौ पचास हो जाएगा। फिर पाँच के गुणा किसमें करना है, पैंतालीस में कीजिएगा, पैंतालीस में, ठीक है। देखिए पचास पच्चीस, पाँच को बीस दो बाईस, ठीक है। इतना करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए, बस स्टेप बाय स्टेप सीखते रहिए, ठीक। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि पहले सिग्मा एफ ज्ञात कीजिएगा, ठीक है। देखिए सिग्मा एफ कैसे ज्ञात करेंगे आपको बताते हैं। सिग्मा एफ का मतलब होता है इन सभी का योग। अब देखिए जब इन सभी का योग करना है तो पहले जो अक्षर रहेगा, जैसे यहाँ पे एफ दिया है तो सवाल में हो सकता है यक्स भी दे दे, ठीक है, तो आपका अक्षर चेंज होता रहता है, जो अक्षर रहेगा उसको पहले लिखिएगा, तो एफ लिख लीजिए और प्लस अब जितने भी अंक हो रहा है सभी को जोड़ लीजिए। तो देखिए छः छः बारह, बारह में दस जोड़ेंगे बाईस और पाँच सत्ताईस, तो प्लस कितना हो जाएगा आपका, प्लस सत्ताईस हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, अगला स्टेप में सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करना। क्या ज्ञात करना है, सिग्मा एफ एक्स। अब इसमें जो है तो पहले अक्षर वाला को देख लीजिए, जैसे ये पंद्रह एफ अक्षर के साथ है तो पहले इसको लिख लीजिएगा पंद्रह एफ प्लस, अब जितने भी अंक जैसे तीस हुआ, एक सौ पचास हुआ, तीन सौ पचास हुआ और दो सौ पच्चीस, इसको आपस में जोड़ लीजिएगा। तो इसको जोड़ने के बाद आपका आएगा सात सौ पचपन, जोड़िएगा आपस में सात सौ पचपन आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए। अब फार्मूला लिखेंगे समांतर माध्य बराबर, क्या लिखेंगे, समांतर माध्य बराबर आपका फार्मूला होता है sigma F X upon sigma F, ये समांतर माध्य का फार्मूला होता है, ठीक है। अब यहाँ समांतर माध्य देखिए आपके सवाल में दिया है, एक बार दिखा देते हैं आपको। यहाँ पे समांतर माध्य बराबर कितना दिया है, पच्चीस ना, तो जहाँ पे समांतर माध्य लिखा वहाँ पे आप पच्चीस रखिएगा। चलिए रख के हल करते हैं। समांतर माध्य बराबर यहाँ पे आप पच्चीस रखेंगे बराबर। अब देखिए सिग्मा एफ एक्स का मान कितना आया है, पंद्रह एफ प्लस सात सौ पचपन अपान सिग्मा एफ का मान कितना है, स्मॉल एफ प्लस सत्ताईस। अब क्या करना है फ्रेंड्स, कि जब इस प्रकार से रहते पच्चीस के गुणा मतलब तिर्यक गुणा, इसका गुणा इधर करते हैं तो देखिए कैसे करेंगे, पच्चीस गुणे दो अंक रहेगा तो इस तरह कोष्टक में यह प्लस सत्ताईस लिखिएगा और बराबर यहाँ पे कितना कितना है, पंद्रह एफ प्लस सात सौ पचपन। ठीक, अब देखिए पच्चीस का एफ में करेंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस एफ हो जाएगा। ठीक है, अब पच्चीस का सात में गुणा कीजिएगा फ्रेंड्स, पच्चीस का सात में करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, छः सौ पचहत्तर। कितना होगा, छः सौ पचहत्तर। अब गुणा करके देख लीजिएगा, पच्चीस का सात में तो छः सौ पचहत्तर होगा बराबर, ये पंद्रह एफ है तो पंद्रह एफ रहने दीजिए, प्लस सात सौ पचपन है तो सात सौ पचपन लिखिए। ठीक है, इतना लिखने के बाद देखिए आपको क्या करना है कि अक्षर जो रहता है एक साइड, जैसे पच्चीस एफ है और पंद्रह एफ है तो एक साइड करेंगे तो पक्षांतर करेंगे। चलिए पक्षांतर कर लेते हैं। यहाँ पे कितना हो जाएगा, पच्चीस एफ पंद्रह एफ को लाइए इधर, तो देखिए प्लस इधर आके चिन्ह बदल जाता है तो माइनस कितना हो जाएगा, पंद्रह एफ हो जाएगा और बराबर ये सात सौ पचपन है इधर, सात सौ कितना है, पचपन है, इसको पक्षांतर तो माइनस कितना हो जाएगा, छः सौ पचहत्तर होगा। ठीक है, पक्षांतर करते समय चिन्ह बदल जाता है, आप सभी को पता है। अब पच्चीस में से पंद्रह घटाए तो कितना हो जाएगा, दस एफ बराबर, अब सात सौ पचपन में ऐसे छः सौ पचहत्तर घटाए, देखो पाँच में से पाँच गया जीरो, पंद्रह में सात गया आठ। ठीक है, यानी कि सात सौ पचपन में से छः सौ कितना घटाएंगे, पचहत्तर, तो अस्सी बचेगा। तो स्मॉल एफ बराबर कितना हो जाएगा, अस्सी। ये गुणा में पक्षांतर करेंगे तो इसके बटा में हो जाएगा। ठीक है, अब इतना करने के बाद देखिए क्या करना है, आपको जीरो से जीरो कट जाएगा, यफ बराबर कितना हो जाएगा, एक का भाग आठ में देंगे तो आठ हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका यफ बराबर कितना आंसर आया, आठ, और यही फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, और इसी तरह आपको बोर्ड के एग्जाम में लगाना है। यदि आप इस प्रकार से लगाते हैं तो आपका चार नंबर का प्रश्न रहेगा तो पूरा का पूरा चार नंबर मिलेगा। यदि छः नंबर का प्रश्न रहेगा टोटल छः नंबर आपको मिलेगा, एक नंबर भी बोर्ड के एग्जाम में नहीं कटेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में सवाल लगाना है। तो एक बार सवाल को पूरा कंप्लीट देख लीजिए कि कैसे सवाल लगाएं। देखिए यहाँ से सवाल आपका स्टार्ट हुआ है और ये देखते चले जाइए, एक बार ध्यान से देख लीजिए कि सवाल पूरा कंप्लीट कैसे किए हैं। देख लीजिए पूरा सवाल आपका कंप्लीट होता है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आपको डेली आपको इम्पोर्टेंट प्रश्न करा रहे हैं, तो आप सभी प्रश्नों को हल जरूर किया कीजिए और एक प्रॉपर नोट्स बना लीजिए और इन प्रश्नों को आप हल करके ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। आप सभी को वही प्रश्न हल करा रहे हैं जो पिछले साल के पेपरों में कई बार रिपीट हो चुका है। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।